राजस्तान की सरकार ने बड़ा फैसला लेते हुए उन सभी नेताओं या उनकी विद्वाओं की पेंशन बंद कर दी है जो आपातकाल की दौरान जेल में बंद थे राजस्तान सरकार के इस फैसले से सियासी माहौल गर्मा गया है गहलोज सरकार का बड़ा फैसला मीसा बंदियों की पेंशन बंद राजस्तान में कॉंग्रेस सरकार ने मीसा बंदियों की पेंशन बंद कर दी है गहलोज सरकार ने आपातकाल के दौरान जेल में डाले गए मीसा बंदियों को स्वतनता सेनारी मानने से इंकार कर दिया है गैलोग केबिनेट के इस प्रेसले से बीजेपी तिलमिलाई हुई है और इसे आलोगतंत्रिक फैसला खरार दिया मीशा बंदियों की पेंचन बंद करके सरकार ने ताना शाई पुर्वक रवईये को दर्साया है कि कॉंग्रेस अपने इस लोकतंत्र विरोधी निर्ने पर पनर विचार करे और इस निर्ने को वापस ले राजस्थान में 542 मीशा बंदी और 1352 डियायार बंदी है 1908 CRPC ने रुद्ध लोग है इने 20,000 रुपे मासिक पेंचन और मेडिकल भटता मिलता है निसा बंदियों की पेंचन रोकने के साथ ही गैलोज सरकार ने निकाय प्रमकों की चुनाव सीधे न करा कर आप रत्यक्ष तोर से कराने का फैसला लिया है बीजेपी ने इसे कॉंग्रेस सरकार की विफलता बताया है कॉंग्रेस पार्टी की इस तरीके की जोड़तोर से निकायों पर काविज होने का सपना मुंग्यरिलाल हसीन सपनों जैसा होगा तो मैं समस्ताओं कि ये ऐसा दूसरा आउसर है जब सरकार पीछे हटी है, सरकार डरी है अब परत्यक्ष चुनाव से हो सकता जोड़तोर कर लें लेकिन मुझे लगता नहीं है कि उनकी बाड़ा बंदी की और जोड़तोर की राजनी की सफल होगी राजस्तान की 193 निकायों में इस साल के अंत में चुनाव होने हैं पहले चनर्ण में 52 निकायों में चुनाव परस्थावी थैं, इनकी अधिस्जू चुनाव जारी कर दी गई है गैलू सरकार ने विधासभा चुनाव में जीत के बाद दिस्थानिय निकाय चुनाव में प्रत्यक्ष चुनाव कराने का फैसला लिया था लेकिन अब यू टॉर्ण लेते हुए अपने ही फैसले को पर अट दिया वीडियो जनलिस्क महिश शर्वा के साथ लाल सिंग पॉझदार न्यूस नेशन शेपुर परशले इस पुलुटन में इतना ही खबरें आगे भी जारी रहेंगे आप देखते रहें न्यूस नेशन